Hello friends, welcome to exam tracker YouTube channel. आज हम इस वीडियो में gk के टॉप थर्टी क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आप चाहे जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मैं आपको बता दूं कि यह जो थर्टी क्वेश्चन रखे गए हैं यह मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, यानी कि जो एग्जामों में सबसे अधिक बार रिपीट हुए हैं क्वेश्चन, इसलिए इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना सबसे ज़्यादा है। पूरा वीडियो एक बार जरूर देखिएगा दोस्तों। मैं वीडियो से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताऊंगा कि कितने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं, इसलिए एक बार वीडियो जरूर देख लीजिए। इस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो मैं आपको बता दूं कि किसी एग्जाम में आपको बहुत बड़े पैमाने पर इससे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हुए हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष जो होता है दूरी का मात्रक होता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, दूरी का मात्रक है प्रकाश वर्ष। ठीक है, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं। ये भी पूछा जाता है एग्जामों में कि एक लाइट ईयर जो होता है, एक लाइट ईयर इक्वल टू क्या होता है? तो एक प्रकाश वर्ष में जो होता है नाइन पॉइंट फोर सिक्स, याद रखिएगा nine point four six into ten to the power fifteen metre, nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है एक प्रकाश वर्ष में। इसको आपको याद रखना है, ये काफी बार पूछा गया है एग्जामों में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम रेलगाड़ी कब चली थी? तो भारत में पहली बार रेलगाड़ी चली थी सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को भारत में पहली बार रेलगाड़ी चली थी। ये भी पूछा जाता है कि किसके किसके बीच में चली थी, तो चला था मुंबई से थाने के बीच में। ठीक है, जो रेलगाड़ी पहली चली थी उसका नाम था ब्लैक ब्यूटी। ठीक है, ब्लैक ब्यूटी, ये आपको याद रखना है। दूरी जो तय की थी वो की थी तैंतीस किलोमीटर। कितना? तैंतीस किलोमीटर। और ये भी पूछा जाता है आपसे एग्जामों में कि किसके शासनकाल में रेलगाड़ी चली, तो लॉर्ड डलहौजी के में। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में भारत में पहली बार रेलगाड़ी चली थी। इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि U N O, U N O United Nations Organisation के कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में जो संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या है वह है एक सौ तिरानवे। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, एक सौ तिरानवे कुल सदस्य हैं। ये भी पूछा जाता है कि एक सौ तिरानवेवां देश कौन सा बना सदस्य इसका, तो दक्षिण सूडान। ठीक है, दक्षिण सूडान जो है यूएनओ का एक सौ तिरानवेवां सदस्य बना है। तो यहाँ आया है यूएनओ, तो यूएनओ के बारे में देख लीजिए, इसका पूरा नाम होता है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। इसका स्थापना हुआ था चौबीस अक्टूबर, ठीक है, चौबीस अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी फाइव को, चौबीस अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी फाइव को इसका स्थापना हुआ था और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। कहाँ पर? न्यूयॉर्क में। ठीक है, इतनी बातें आपको याद रखना है। ये भी पूछा जाता है कि यूएनओ दिवस कब मनाया जाता है, तो चौबीस अक्टूबर को। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको पूरी डाटा आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनगणना की अवधि है, तो भारत में जनगणना की जो अवधि है वो प्रत्येक दस वर्ष है। ठीक है, तो प्रत्येक दस वर्ष में भारत में जनगणना होती है। पिछली जनगणना दो हज़ार ग्यारह में हुई थी। कब? दो हज़ार ग्यारह में हुई थी। और जितने भी आंकड़े हम देते हैं अभी तक इसी के हिसाब से देते हैं, क्योंकि फिर जनगणना हुई नहीं, यानी कि पहली बार ऐसा हुआ है जिसमें दो साल गैप हो गया, यानी कि दो हज़ार तेईस आ गया, लेकिन अभी तक जनगणना इक्कीस का रिलीज नहीं हुआ या उसको कराया नहीं गया। ठीक है, अभी तक जितने भी आंकड़े दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से ही दिए जाते हैं। तो प्रत्येक दस वर्ष पर भारत की जनगणना होती है। तो जनगणना से संबंधित हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। जैसे पूछा जाता है आपसे कि जनगणना की शुरुआत भारत में कब हुई थी, तो हुआ था 1872 में। कब? 1872 में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में स्टार्ट हुआ था। लेकिन नियमित जनगणना जो 10 वर्ष पर होती है, इसकी शुरुआत हुई थी 1881 में। कब? 1881 में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में इसको नियमित कर दिया गया, यानी प्रत्येक 10 वर्ष पर होगा। ठीक है, इतनी बातें आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो भारत जो स्थित है उत्तरी गोलार्ध में। किस गोलार्ध में? उत्तरी गोलार्ध में। पहले हम लोग समझते हैं, देखिए हमारी पृथ्वी है ऐसे, तो पृथ्वी जो है इसको ऐसे दो भागों में हम बांट दें बीच में, तो ऊपर वाले को उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाले को दक्षिणी गोलार्ध बोलते हैं। तो भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है यहाँ पर, ठीक है। और इसको ऐसे जब बांटते हैं हम लोग, इसको देशांतर बोलते हैं, पूर्वी देशांतर, पश्चिमी देशांतर। तो भारत पूर्वी देशांतर में और उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इतनी बातें आपको याद रखना है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति का वर्णन है? तो अनुच्छेद 52 यानी कि आर्टिकल 52 में राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। भाग 5 याद रखिएगा, भाग 5 के आर्टिकल 52 में, यानी भाग 5 जो है संघ, इसका पहला ही आर्टिकल है आर्टिकल 52, इसमें राष्ट्रपति के बारे में पूछा गया है। काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, इसमें देखिए कुछ और आर्टिकल्स दिए गए हैं जिससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, जैसे आर्टिकल 76, ठीक है, इसमें महान्यायवादी के बारे में बताया गया है। और आर्टिकल थर्टी सिक्सटी टू थ्री जो है, सिक्सटी थ्री, इसमें उपराष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। ठीक है, इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी जो जनजाति है वह है भील। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे बड़ी जनजाति है भारत की भील जनजाति है। ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार ही यह आंकड़ा है। ठीक है, तो साढ़े सत्रह परसेंट लोग, विश्व की कुल जनसंख्या का साढ़े सत्रह परसेंट लोग भारत में निवास करते हैं। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, साढ़े सत्रह परसेंट लोग। ये आपको याद रखना है। याद रखिए 2011 की जनगणना के अनुसार ही भारत दुनिया का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है, पहले नंबर पर चीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए किस में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन ए जो है गाजर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा। गाजर जो होता है यह विटामिन ए का बहुत बड़ा स्रोत है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इतनी बार एग्जाम में पूछा गया कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। ठीक है, चाहे जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये सब कभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं कहूँगा कि पूरा वीडियो एक बार जरूर देख लीजिए। तो गाजर विटामिन ए का सबसे प्रचुरतम स्रोत है। ठीक है, तो यहाँ पर विटामिन ए आया है, तो विटामिन ए का जो रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल होता है, और इसकी कमी से जो रोग होता है वह होता है रतौंधी रोग होता है या आँख की एक बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो यह है हिंदी। भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा हिंदी है। दूसरी पूछा जाए, दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा तो बंगाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो पृथ्वी का औसत घनत्व है 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की विषुवतीय व्यास कितना है? तो पृथ्वी का जो विषुवतीय व्यास है, देखिए ये पृथ्वी है तो इसका यह है विषुवतीय व्यास, ठीक है, और इसको बोलते हैं ध्रुवीय व्यास, ठीक है। तो विषुवतीय व्यास की जो लंबाई है वह है बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर विषुवतीय व्यास है। लेकिन ध्रुवीय व्यास पूछा जाए इसकी लंबाई तो यह है बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है, बारह हज़ार सात सौ चौदह रहेगा किलोमीटर। पूछा जाता है दोनों में डिफरेंस कितना है, यानी कि ध्रुवीय व्यास और विषुवतीय व्यास में जो डिफरेंस है वो है बयालीस किलोमीटर का, कितना, बयालीस किलोमीटर का। इस तरह से इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला गैस है। तो वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इसकी मात्रा है 78%, कितना, 78% जो है नाइट्रोजन पाया जाता है वायुमंडल में, और ऑक्सीजन की मात्रा होती है 21%, जैसा कि आप लोग जानते हैं। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि भूपर्पटी पर, भूपर्पटी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला गैस ऑक्सीजन है, इसको आपको याद रखना है। लेकिन अगर वायुमंडल पूछा गया है तो नाइट्रोजन। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में कौन पाया जाता है तो हाइड्रोजन पाया जाता है। लेकिन इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही है, नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, ठीक है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सारनाथ। सारनाथ में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था। और गौतम बुद्ध का ध्यान दीजिएगा कि जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो बोध गया में हुआ था, ठीक है, और इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह है। लेकिन इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सारनाथ में पहला उपदेश दिया था गौतम बुद्ध ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ब्रह्मांड का अध्ययन कहलाता है कॉस्मोलॉजी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का मुख्य संघटक है। तो सूर्य का जो मुख्य संघटक है वो है हाइड्रोजन और हीलियम। कौन सा है? हाइड्रोजन और हीलियम। सूर्य में जो हाइड्रोजन है वो हाइड्रोजन पाया जाता है 74%, कितना? 74%। और हीलियम जो है इसका जो मात्रा है 25% है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। यह 74% है हाइड्रोजन और हीलियम है 25%। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, हाइड्रोजन और हीलियम मुख्य संघटक हैं सूर्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, big bang theory, big bang theory किसने दिया था? तो दिया था जॉर्ज लेमेन तेयर ने। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जॉर्ज लेमेन तेयर ने बिग बैंग थ्योरी दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में जो हरित क्रांति के जनक हैं वह एम एस स्वामीनाथन है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। लेकिन आपसे पूछा जाए कि हरित क्रांति के जनक कौन है तो है नॉर्मन बोरलाग। नॉर्मन बोरलाग जो है पूरे विश्व में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। लेकिन भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर आपसे पूछा जाए तो एम एस स्वामीनाथन होगा, ठीक है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है, तो ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा अभिनव तारा को कहते हैं। किसको? अभिनव तारा को। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की अपेक्षा होता है, तो होता है एक बटा इक्यासी भाग। ठीक है, एक बटा इक्यासी भाग जो है चंद्रमा का द्रव्यमान है पृथ्वी की अपेक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी के जो सबसे निकट स्थित ग्रह है वह है शुक्र। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पृथ्वी के सबसे नज़दीक सूर्य स्थित है। इससे रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं और भी, जिसको मैं बता दे रहा हूँ। जैसे पूछा जाए आपसे कि पृथ्वी का जुड़वा बहन, सबसे गर्म ग्रह, सांझ या भोर का तारा किसे कहते हैं, तो ये सभी प्रश्न का एक ही जवाब है, शुक्र। ठीक है, शुक्र के कोई उपग्रह भी नहीं है। ये भी पूछा जाता है बिना उपग्रहों का ग्रह, तो शुक्र और बुध दोनों आ जाएंगे, लेकिन शुक्र भी होता है। सबसे गर्म ग्रह भी शुक्र है, पृथ्वी के सबसे नज़दीक भी है। इस तरह से इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह शुक्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू स्थिर उपग्रह की ऊंचाई कितनी होती है? तो भू स्थिर जो उपग्रह होते हैं उनकी ऊंचाई होती है छत्तीस हजार किलोमीटर। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। छत्तीस हजार, पृथ्वी से छत्तीस हजार किलोमीटर ऊंचाई पर भू स्थिर उपग्रह होते हैं, स्थित होते हैं। तो भू स्थिर उपग्रह होते क्या हैं? जिनका याद रखिएगा परिक्रमण काल चौबीस घंटा होता है, अर्थात पृथ्वी के समान होता है, उसको भू स्थिर उपग्रह कहते हैं। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, छत्तीस हजार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जल क्षेत्र सीमा कहाँ तक फैली है? तो यह बारह समुद्री मील तक। कहाँ तक? बारह समुद्री मील तक। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा, कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा भारत को जो है कर्क रेखा दो भागों में बांट देती है, इसको आपको याद रखना है। दो भागों में बांट देती है, बीचों बीच से भारत को गुजरती है। कितने राज्यों को टच करती है? तो यह आठ राज्य। मैं उनको बता देता हूँ आठों राज्यों का नाम। पहला है गुजरात, दूसरा है राजस्थान, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा है छत्तीसगढ़, पांचवा है झारखंड, छठवां है पश्चिम बंगाल, सातवां है त्रिपुरा और आठवां है मिजोरम। यह आठ राज्य हैं जहां से होकर कर्क रेखा गुजरती है। मैं एक बार नाम फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा, मिजोरम, ये आठ राज्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में संशोधन कब किया गया था? तो भारतीय संविधान के प्रस्तावना में एक ही बार अभी तक संशोधन हुआ है, वो बयालीसवें, याद रखिएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में, यानी कि 1976 में तीन शब्द जोड़े गए थे प्रस्तावना में, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। ये तीन शब्द काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बयालीसवां संविधान संशोधन संशोधन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसको मिनी संविधान संशोधन भी कहते हैं, इसमें काफ़ी चेंजेस हुए थे। तो बयालीसवें संविधान संशोधन में ही भारत के प्रस्तावना में, संविधान के प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, लॉर्ड माउंटबेटन। अगर आपसे इस तरह से पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम भारतीय जनरल गवर्नर कौन थे, तो थे राजगोपालाचारी। राजगोपालाचारी जो है स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम भारतीय जनरल गवर्नर थे। ठीक है, लेकिन इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, लॉर्ड माउंटबेटन जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले जनरल गवर्नर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ राज्य कौन है? तो यह है त्रिपुरा। भारत का एक राज्य है, पूर्वी राज्य त्रिपुरा, यह बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदम का पुल कहाँ किसके मध्य स्थित है? तो आदम का पुल जो है वह भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एक क्वेश्चन और बनता है कि पाक जलडमरू मध्य कहाँ स्थित है? तो वह भी भारत और श्रीलंका के बीच में ही स्थित है। ठीक है, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, आदम का पुल जो है भारत श्रीलंका के बीच स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की दक्षिणी बिंदु भूमध्य रेखा से कितनी दूरी पर है? तो भारत की जो दक्षिणी बिंदु है वह भूमध्य रेखा से 876 किलोमीटर दूर है। कितना? 876 किलोमीटर। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे अच्छा चालक क्या है? तो यह चांदी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। विश्व की सबसे अच्छा जो कंडक्टर है वह चांदी है। ठीक है, इसका सिंबल जो है एजी है, इसको आपको याद रखना है। दोस्तों ये था हमारा आज के टॉप थर्टी gk क्वेश्चन का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। साथ में इस तरह का इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो पाने के लिए EXAM TRACKER चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही बेहतरीन वीडियो लेकर आते हैं।